किसान भाइयों, जब मिर्च के पौधे की रोपाई संपन्न हो जाए तो हमें इन विशेष बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए जिससे हमारे मिर्च के पौधे का अच्छी तरह से ग्रोथ हो। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा और मैं यह चीज़ अपनाता भी हूं अपने खेत में कि जब भी मिर्च की रोपाई हो जाती है, जैसे नॉर्मल उसमें पानी डाला जाता है तीन टाइम, आप लोग कार्बेंडाजिम तीन ग्राम प्रति लीटर की दर से आप लोग घोल बना लीजिए।
किसान भाइयों, मिर्च एक नकदी मसाला वर्गीय फसल है जिसकी खेती भारत के सभी राज्यों में वर्ष में तीन बार की जाती है। जैसे कि किसान भाई, अगर आप लोगों को बरसात के मौसम में मिर्च की फसल से उत्पादन लेनी हो तो उसके पौधे की रोपाई जो है जून व जुलाई महीने में की जाती है। अगर आप लोग सर्दियों के मौसम में मिर्च की फसल से उत्पादन लेना चाहते हैं तो उसके पौधे की रोपाई सितंबर से अक्टूबर महीने में की जाती है। अगर आप लोग गर्मियों के मौसम में मिर्च की फसल से उत्पादन लेना चाहते हैं तो उसके पौधे की रोपाई फरवरी से मार्च महीने में की जाती है।
किसान भाई, अगर mirch ki kheti सही पद्धति से की जाए, यानी खेत की तैयारी सही से, उसकी रोपाई और खेत की तैयारी करते समय अगर सही से बेसल डोज का अनुपात डाला जाए तो mirch ki kheti से आप लोग कम समय में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल No1kheti baadi। किसान भाई, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप लोगों को Kheti Baadi से संबंधित सही, सटीक और व्यवहारिक जानकारियाँ मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान भाई, मिर्च की खेती में अगर आप लोगों को अच्छा खासा उत्पादन लेना हो तो खेत की तैयारी पर आप लोगों को खास कर ध्यान देना होगा। जैसे कि मिर्च की खेती जब भी करने जाएं तो अपने खेत के चारों तरफ जो मेड़ है किसान भाई, उसकी आप लोगों को साफ सफाई अच्छी तरीके से कर लेनी है, क्योंकि किसान भाई अगर मेड़ पे घास फूस अनावश्यक ज़्यादा रहेंगे तो आपको मिर्च के पौधे में वायरस लगने का खतरा हमेशा बना रहता है। करें। अब बात करते हैं कि उसमें जुताई कितनी करनी है और उसमें बेसल डोज क्या-क्या डालना है। तो किसान भाई, आप तीन से चार बार गहरी जुताई खेत की कर लें और प्रति एकड़ की दर से चार से पाँच ट्राली जो है गोबर की खाद जो है अपने खेत में छिड़क दें। उसके बाद उसकी जुताई कर दें। किसान भाइयों, रासायनिक उर्वरक में अपने खेत में क्या-क्या डालना चाहिए, तो आप प्रति एकड़ की दर से 50 किलो डीएपी ले लें और 100 किलो जो है single super phosphate, muriate of potash जो है 30 किलो ले लें, 30 किलो यूरिया ले लें और 10 किलो रीजेंट ले लें। किसान भाई, इन सभी को आपस में एक तरह से मिक्स करके और खेत में आसानी से जो है इसको बुरक दें।
उसके बाद जो है खेत की अंतिम जुताई कर दें। किसान भाई रिजेंट का प्रयोग हमने इस वजह से किया है क्योंकि किसान भाई आप लोगों ने देखा होगा कि मिर्च का पौधा बड़ा हो जाता है, फिर भी देखने को मिलता है कि मिर्च का पौधा सूख जाता है। ऐसे में जो है खेत में पड़े जो कीट होते हैं वो मिर्च के पौधे की जड़ों को काट देते हैं। रिजेंट डालने से जो है वो कहीं ना कहीं कीट खत्म हो जाएंगे, जिससे हमारा मिर्च का पौधा सूखेगा नहीं। आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमारे मिर्च के पौधे की रुपाई हो गई है और हमने रुपाई करते समय एक सामान्य विधि का प्रयोग किया है, क्योंकि किसान भाई इस विधि में जो है लागत बहुत ही कम आता है। जैसे आप
और लाइन से लाइन की दूरी जो है आप तीन फीट रख सकते हैं, क्योंकि किसान भाई इसकी पौधे की जो लंबाई होती है वो बड़ी होती है। आप लोगों को ध्यान रखना होगा कि अगर आप फरवरी और मार्च के महीने में लगाने जा रहे हैं तो पौधे की पौधे से दूरी इतनी भी दूरी ना हो कि उसमें लू का प्रकोप लग जाए, और पौधे से पौधे की नज़दीकी इतनी भी ना हो कि उसमें जो है सही से पौधे का ग्रोथ ना हो पाए। तो किसान भाई आप लोग देख पा रहे होंगे कि गर्मियों के मौसम में जो है वो पूरब से पश्चिम की तरह जो लू चलता है। ऐसे में जो हमने इस तरह के जो पौधे हैं उसमें नज़दीकियां बढ़ा दी हैं ताकि जो है उसमें जो है लू लगने का खतरा कम रहे। अब रुपाई हो जाने के बाद हमें किन विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए किसान भाई, जैसे आप लोग रुपाई कर रहे हैं, रुपाई करने से पहले जब भी आप नर्सरी से पौधे को उखाड़ें तो उसकी जड़ों को जो है आप लोगों को अच्छी तरह से धो लेना है, क्योंकि जो नर्सरी वाली मिट्टी है वो अच्छी तरह से धुल जानी चाहिए, क्योंकि इस किसान भाई आप जब भी नए मिट्टी में लगाने जाएंगे तो वह जल्दी से लग जाएगा, यानी उसके पेड़ जल्दी से चलना शुरू हो जाएंगे। किसान भाइयों जब मिर्च के पौधे की रोपाई संपन्न हो जाए तो हमें इन विशेष बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए जिससे हमारे मिर्च के पौधे का अच्छी तरह से ग्रोथ हो। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा और मैं यह चीज़ अपनाता भी हूं अपने खेत में कि जब भी मिर्च की रोपाई हो जाती है, जैसे नॉर्मल उसमें पानी डाला जाता है तीन टाइम, आप लोग कार्बेंडाजिम तीन ग्राम प्रति लीटर की दर से आप लोग घोल बना लीजिए। उसके बाद मिर्च की रोपाई जो आप लोगों ने की है उसमें हर जड़ों में जो है थोड़ा-थोड़ा पानी, जैसे कि आप लोग पानी डालते हैं उतना पानी आप डाल दिए। इससे क्या होगा, मिर्च के पौधे की जड़ों का शोधन हो जाएगा, जो उसके पास की मिट्टी है उसका भी शोधन हो जाएगा। ऐसे किसान भाई उसमें ना तो फंगस लगेगा और ना ही कोई अन्य बीमारी। ऐसे में किसान भाई आप लोगों के मिर्च के पौधे की अच्छी तरह से ग्रोथ होगी। किसान भाई अगर आप लोग mirch ki kheti से संबंधित अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, जैसे इसमें पहली खाद कौन सा डालें, इसकी निराई गुड़ाई कैसे करें, तो अगर आप लोग इसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आने वाले समय में इस पे स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाता रहूँगा। किसान भाई आज की वीडियो में बस यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।